Hi friends, welcome to my channel Anju creation. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ ये बहुत ही सुंदर सी कैप। तो इसे हम स्नोमैन कैप भी बोल सकते हैं और ये देखिए बहुत ही प्यारी लग रही है। यहाँ पे देखिए इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मेनली तीन कलर यूज़ किए हैं और ये इस, इन दोनों को लेकर टोटल फाइव कलर्स में ये कैप बनी है। तो इस कैप को आप देखिए बचे कुचे ऊन से भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए ये जो कैप है ये मैंने डेढ़ से दो साल तक के बच्चों के लिए बनाया है। तो चलिए फ्रेंड्स देर ना करते हुए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे 82 फंदे लिए हैं और यहाँ पे देखिए मैं नीचे डार्क कलर यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए इसे हमें यहाँ पे पहले बॉर्डर बनाना है। तो दो फंदे हम पहले सीधे बुनेंगे, फिर ऊन को अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे, फिर ऊन को पीछे करके दो फंदा सीधा, फिर दो फंदा उल्टा। तो हमें ये सिलाई पूरा इसी तरह से कंप्लीट करना है, दो सीधा दो उल्टा बुनते हुए। ये पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब ये देखिए दूसरी सिलाई है, इधर से भी हमें दो सीधा दो उल्टा बुनना है। बस ध्यान ये देना है कि जो फंदा इस साइड हमारा उल्टा था वो इस साइड सीधा रहेगा। तो देखिए ये लास्ट में हमारे दो सीधे फंदे थे, अब इस साइड हमें ये उल्टा बुनना है। पहला फंदा स्लिप करके दूसरा फंदा हम उल्टा बुन लें। उसके बाद देखिए इधर से हमने इसे उल्टा बुना था तो इस साइड हम सीधा बुनेंगे। तो ये दो फंदे सीधे, फिर उनको अपनी तरफ करना है, दो फंदे उल्टे। बस स्टार्टिंग में ही ध्यान देने की ज़रूरत है, बाकी हम दो सीधा दो उल्टा करके बुनते जाएं। तो इधर देखिए जो जैसा दिख रहा है फंदा उसे वैसे ही बुनना है, यानी उल्टे पे उल्टा। तो ऐसे ही करते हुए देखिए हम ये सिलाई भी कंप्लीट कर लें। ये दूसरी सिलाई भी देखिए कंप्लीट हो गई है। अब ये देखिए तीसरी सिलाई है और इसे भी देखिए हमें वैसे ही बनाना है, सीधे वाले फंदे पे सीधा और उल्टे वाले फंदे पे उल्टा। तो दोनों तरफ से हम ऐसे ही सीधा उल्टा बुनते हुए यहाँ पे बॉर्डर बना लें। तो यहाँ पे करीब दो इंच का बॉर्डर बनाना है। तो ये मैं बॉर्डर आपको बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये मैंने बॉर्डर बना लिया है। इस बॉर्डर की जो लेंथ है वो देखिए दो इंच मैंने लेंथ रखी है।
अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ पे दूसरा कलर लगाना है। तो अब ऊपर हम देखिए कोई लाइट कलर यूज़ करेंगे। तो मैं ये कलर यूज़ कर रही हूँ। अब इससे देखिए हमें यहाँ पे सीधा सीधा बुनना है। तो पहले हम यहाँ पे छः फंदे सीधे बुनेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक फंदा बढ़ाएँगे। तो इस तरह से आप एक फंदा बढ़ा लें। उसके बाद देखिए हम इसे कुछ दूर तक सीधा सीधा बुनेंगे। यहाँ पे देखिए हमें टोटल चार फंदे बढ़ाने हैं। तो एक फंदा मैंने यहाँ बढ़ा लिया है। एक फंदा इस साइड बढ़ाएँगे और बीच में भी दो फंदे आप कहीं भी बढ़ा लें। अब देखिए जैसे एक फंदा मैं यहाँ बढ़ा ले रही हूँ तो हमने दो फंदे बढ़ा लिए हैं। दो फंदे इधर कहीं भी हम बढ़ा ले बीच में और इसे पूरा सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लें। ये सिलाई देखिए कंप्लीट हो गई है। और अब हमारे देखिए यहाँ पे टोटल 86 फंदे हो गए हैं। पहले 82 थे, फोर फंदे बढ़ के 86 हो गए। अब इधर से देखिए इसे हम पूरा उल्टा उल्टा बुनेंगे। तो ये हमारा रॉन्ग साइड है, इसलिए इसे हम उल्टा बुनेंगे। तो पहला फंदा तो स्लिप कर लें, उसके बाद जितने भी फंदे हैं सबको उल्टा बुन लें। तो जो फंदा देखिए हमने यहाँ पे बढ़ाया था उसे भी हम उल्टा बुन लेंगे। ये सिलाई देखिए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए फिर से हम राइट साइड में आ गए और इधर देखिए हमें इसे सीधा सीधा बुनना है। अब हमें यहाँ पे कोई भी फंदा नहीं बढ़ाना है, बस सीधा बुनते जाना है। तो राइट साइड में सीधा और रॉन्ग साइड में हम उल्टा बुनते हुए इसे कंप्लीट करेंगे। तो ये मैं आपको थोड़ा सा बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मैंने यहाँ तक बना लिया है। इसकी जो लेंथ है वो देखिए साढ़े नौ सेंटीमीटर है। अब देखिए हम यहाँ पे दूसरा कलर लगाएँगे। तो दूसरे कलर से देखिए हमें इसे सीधा सीधा बुनना है।
तो ये सिलाई देखिए पूरा सीधा बुनकर कंप्लीट कर लें। ये पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब ये देखिए दूसरी सिलाई है, इधर से भी हमें इसे पूरा सीधा सीधा बुनना है। तो देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे, उसके बाद ऊन को पीछे करके सारे फंदे जो है वो हम सीधा बुन लें। तो ऐसे सीधा बुनते हुए देखिए हमें यहाँ पे टोटल छह सिलाइयाँ बनानी है। एक सिलाई मैंने बना ली, दूसरी बन रही है। टोटल छह सिलाइयाँ आप इस तरह से बना लें। देखिए ये मैंने छह सिलाइयाँ रेड कलर से बना ली है। अब वापस से देखिए हम अपना यहाँ पे कलर चेंज करेंगे। तो ये वापस से जो कलर हमने नीचे यूज़ किया है वही कलर ऊपर भी यूज़ करना है। और इससे देखिए हमें ये सीधी सीधी की ये एक सिलाई बुननी है यहाँ पे। तो ब्लू कलर से देखिए हम राइट साइड में सीधा और रॉन्ग साइड में उल्टा बुनेंगे। जैसे देखिए हमने यहाँ पे नीचे बनाया है, एक तरफ सीधा एक तरफ उल्टा, वैसे ही हमें यहाँ पे ऊपर ब्लू कलर से बनाना है। तो टोटल छः सिलाइयाँ हमें बनानी है। तो ये मैं आपको बनाकर फिर दिखाती हूँ। ये देखिए इसे मैंने यहाँ तक बना लिया है। यहाँ से यहाँ तक हमने छः सिलाइयाँ बुनी है ब्लू कलर से। अब ये हमारी सातवीं सिलाई है राइट साइड। तो देखिए हमें यहाँ पे क्या करना है, दो फंदे सीधे बुनने हैं और एक फंदा उल्टा बुनना है। तो ये पहला फंदा स्लिप करेंगे, उसके बाद ये एक फंदा सीधा, यानी ये दो फंदे सीधे हो गए। फिर उनको अपनी तरफ करके ये एक फंदा उल्टा, फिर उनको पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, फिर उनको अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा। तो ये सिलाई हमें ऐसे ही बनानी है। यहाँ पे हम दो फंदे सीधे बुनेंगे और उसके बाद एक फंदा उल्टा बुनेंगे। तो इसी तरह से बनाते हुए आप ये पूरी सिलाई कंप्लीट कर लें। ये सिलाई देखिए कंप्लीट हो गई है। अब ये हम रॉन्ग साइड में आ गए और ये आठवीं सिलाई है। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, हमें दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा बुनना है। जो फंदा इधर सीधा बुना है वो हम इस साइड उल्टा बुनेंगे। तो ये दो फंदे हमें उल्टा बुनना है। तो पहला फंदा स्लिप करेंगे, उसके बाद ये दूसरा फंदा उल्टा, फिर उनको पीछे करेंगे एक फंदा सीधा, फिर उनको अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बुनने हैं, फिर उनको पीछे करेंगे एक फंदा सीधा। तो ऐसे ही करते हुए देखिए हम ये पूरी सिलाई कंप्लीट कर लें।
ये सिलाई भी देखिए कंप्लीट हो गई है। अब हम देखिए फिर से राइट साइड में आ गए और फिर से देखिए हमें वही करना है। इधर हम दो सीधा एक उल्टा बुनेंगे और रॉन्ग साइड में हम दो उल्टा एक सीधा बुनेंगे। तो ऐसे ही बनाते हुए देखिए हमें यहाँ पे चार सिलाइयाँ और बनानी है। तो मैं आपको बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने जहाँ से डिज़ाइन किया है यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक टोटल छः सिलाइयाँ बुन ली है। अब इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, दो का एक, दो का एक करते हुए ये पूरी सिलाई कंप्लीट करनी है। तो दो फंदे हम यहाँ पे सीधे बुनेंगे। फिर उसके बाद देखिए ये दोनों फंदों को एक साथ सीधा बुनेंगे। फिर ये दो फंदों को एक साथ सीधा बुनेंगे। तो ऐसे ही देखिए हमें दो का एक करते हुए ये पूरी सिलाई कंप्लीट करनी है। ये सिलाई भी देखिए कंप्लीट हो गई है। अब देखिए ये रॉन्ग साइड से भी हम दो का एक करते हुए इन सारे फंदों को घटा लें। तो इधर से हम उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे। तो देखिए कैसे करना है, ये दो फंदों को हम एक साथ उल्टा बुनेंगे, फिर ये दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। तो ऐसे ही करते हुए देखिए हमें ये पूरी सिलाई कंप्लीट करनी है। ये सिलाई भी देखिए कंप्लीट हो गई है। अब मैंने देखिए ये ऊन को कट कर लिया है और अब हम सुई की हेल्प से इन फंदों को इस ऊन पर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने ऊन पे सारे फंदे ले लिए हैं और इसे इस तरह से अब हम टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद देखिए, चाहे तो आप इसमें एक बार और ये फंदों को में ऊन डाल सकते हैं या फिर ऐसे ही आप इसे यहाँ पे नॉट लगा दें। बस।
अब देखिए, ये हमारा ऊपर साइड बन गया है। अब हम इधर इसकी सिलाई करेंगे तो इसे हमें देखिए, ये ब्लू के ऊपर ब्लू और रेड के ऊपर रेड ही सिलना है, तभी अच्छा लगेगा। तो इस तरह से देखिए हमें यहाँ से यहाँ तक सिलाई कर लेनी है। ये देखिए, इसकी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे पलट लें और ये कैप देखिए हमारा बनकर रेडी हो गया है। अब यहाँ पे देखिए हम ऊपर पॉम पॉम लगाएँगे और यहाँ पे बीच में आईज और नोज़ बनाएँगे। आप चाहें तो देखिए इसे ऐसे भी पहन सकते हैं, लेकिन इसे कुछ नया लुक देने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा डेकोरेशन करूँगी। तो देखिए इसके लिए मैंने ये रेड कलर का पॉम पॉम बनाया है और इस पे देखिए यहाँ पे ऊपर लगाने के लिए मैं आईज बनाऊँगी। ये देखिए मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर की ऊन यूज़ की है और क्रोशिया से हम आई बनाएँगे। तो देखिए क्या करेंगे हम, ये इस तरह से ऊन को फिंगर में ऐसे लपेट लेंगे और यहाँ पे क्रोशिया से हम पाँच चेन बनाएँगे। तो अब देखिए one two three, one two, ये थ्री फोर फाइव, ये हमारी पाँच चेन बन गई। अब इसे देखिए हम इसमें से निकाल करके एक सर्कल बना देंगे इसी चेन में से बनाते हुए। बहुत ही सिंपल है आईज बनाना।
तो ये देखिए आइज़ बन गई है। ऐसे ही आप दो आइज़ बना लें। अब देखिए हम इसमें लगाने के लिए नोज़ बनाएँगे। तो उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे ये येलो कलर की ऊन यूज़ की है और वो भी क्रोशिया से ही बनेगा। तो देखिए यहाँ पे हम बारह चेन पहले बनाएँगे। ये बारह चेन बना ली है। अब इस देखिए इन्हीं सब चेन में से हमें इसे ऐसे बनाना है। तो ये देखिए एक बार मैंने इस पे इन जो चेन नीचे हमने बनाई थी उस पर बना लिया है। अब देखिए वापस से हम इसे ऐसे ज्वाइन करेंगे। देखिए गाइस, देखिए फ्रेंड्स, मुझे ये क्रोशिया चलाने उतने अच्छे से आती नहीं है, लेकिन डिज़ाइन को बनाने के लिए मुझे थोड़ा थोड़ा सा सीखना पड़ा है। तो थोड़ा सा मिस्टेक हो जाए तो इसे माइंड मत करिएगा, क्योंकि मुझे बहुत अच्छे से क्रोशिया बना चलाना नहीं आता है। तो देखिए ये हमारा नोज़ का बेस बन गया है। अब इसके ऊपर से यहाँ से देखिए हम एक एक चेन लेके बनाते जाएंगे। ये हमें एक कोन शेप बनाना है। क्या कर रहा है?
तो देखिए हमें इस तरह से ये जो ऊपर चेन दिख रही है उसी पे से ऐसे हमें घुमा घुमा के इसे बनाना है। तो इसे हम तब तक बनाएँगे जब तक लास्ट में हमारे ये जो है, ये चेन जो है वो एक या दो चेन ना बच जाए। तो इसे आप ऐसे पूरा यहाँ से राउंड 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 करके बनाते जाएँ। तो मैं आपको बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये नोज़ भी मैंने बना लिया है। अब देखिए हम इसे ये कैप में लगाएँगे। तो एकदम सेंटर पॉइंट पे देखिए, यहाँ पे हमें नोज़ लगाना है। तो ये ऐसे, तो ये मैं सुई की हेल्प से लगा रही हूँ। तो इसे आप अच्छे से देखिए फिक्स कर लें। ये नोज़ देखिए लग गया है। अब यहाँ पे देखिए हम आईज लगाएँगे, ये इस तरह से। तो देखिए ये ऐसे आप यहाँ पे लगा दें। तो ये देखिए एक आईज हमने लगा ली। इस तरह से देखिए ये दूसरी आईज भी इसमें हम लगा लें। तो ये देखिए हमने दोनों आईज लगा ली हैं इसमें। और अब ये देखिए हमारा कैप बनकर रेडी हो गया है। और देखिए ये कितना प्यारा लग रहा है। जब बच्चे इसे पहनेंगे तो ये पहनने पर और भी क्यूट लगता है, एकदम थ्री वाला इफेक्ट आता है। ये जो कैप है वो देखिए मैंने डेढ़ से दो साल तक के बच्चों के लिए बनाया है और आप बड़े बच्चों के लिए भी बना सकते हैं। बस यहाँ पे कुछ फंदे ज़्यादा कर दीजिएगा और ये आपका बड़े बच्चों के लिए भी बन जाएगा। और आप छोटे बच्चों के लिए भी सेम इस तरह से बना सकते हैं फंदे कम करके। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको मेरा ये कैप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching.